जय सिया राम। आज की इस वीडियो में हम लोग दिवाली का सरल व संपूर्ण पूजन देखेंगे और आप सभी लोगों को हमारी तरफ से हैप्पी दिवाली।
तो देखिए, सबसे पहले जहाँ भी आपने पूजन करना हो वहाँ पे आप इस तरह से हल्दी से या गाय के गोबर से लीप के स्वास्तिक बना लें और उसके ऊपर आपको अपनी चौकी लगानी है। तो देखिए, मैंने यहाँ चौकी लगा ली है। हो सके तो आप लाल रंग का कपड़ा बिछाएं चौकी पर। और देखिए, इस तरह के जो पोस्टर आते हैं ना, उसी में हमें कुबेर भगवान, लक्ष्मी, गणेश, सरस्वती माता सभी मिल जाते हैं। आप ये ले सकते हैं या अलग अलग आप मूर्तियाँ भी ले सकते हैं। मूर्तियाँ आप चाहें तो धातु की ले ले, तांबे की, पीतल की, अष्टधातु की या फिर चांदी की, या देखिए इस तरह की मिट्टी की ले सकते हैं। और ये देखिए, मैं मिट्टी की लाई हूँ, कितने सुंदर इनके नए नक्श हैं। मुझे बहुत अच्छी लगी, आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। उसके बाद अगर आप पोशाक लाए हों अपनी मूर्तियों के लिए तो आप पोशाक बना लें, नहीं तो आप इस तरह से सिंपल छोटी सी चुन्नी उड़ा सकते हैं माता रानी को। साथ ही में हम कलश स्थापना करेंगे। तो देखिए, माता रानी के सीधे हाथ की तरफ हमें कलश स्थापना करनी होती है। तो देखिए, यहाँ पे हमने अष्टदल कमल बना लिया है चावलों से। उसके बाद हम कलश तैयार करेंगे। तो देखिए, मैं बहुत बार आपको बता चुकी हूँ, कलश में जल, हल्दी की गांठ, सुपारी, सिक्का, इलायची, लौंग और पांच पल्लव लगा के आप इस तरह से कलश तैयार कर लें। साथ ही में आप थोड़ा गंगा जल ज़रूर डाल लें। उसके बाद हमें नारियल चाहिएगा पानी वाला। तो नारियल पे आप चाहे तो चुन्नी लपेट सकते हैं, कलावा लपेट सकते हैं, या फिर आप सवा मीटर लाल कपड़ा भी लपेट सकते हैं। तो इस तरह से आप कलश तैयार कर लें। और आप नारियल का मुख का ध्यान ज़रूर रखें कि मुख कहाँ रखना है। उस पर एक सेपरेट वीडियो है, आप जाके देख सकते हैं चैनल पे। और कलश स्थापना की भी सेपरेट वीडियो है, दोनों का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। उसके बाद देखिए, हम अपनी चौकी पर ही नवग्रह और षोडश मातृका बनाएंगे। तो अगर आपके पास कोई ऐसा वो हो, फोटो हो या फिर कोई पोस्टर हो जिसमें है, तो फिर आप स्किप कर सकते हैं, नहीं तो आप इस तरह से चावल की नौ ढेरियाँ करके नवग्रह बना लें। और देखिए, इस तरह से सोलह ढेरियाँ करके षोडश मातृका बना लें और अच्छे से उन्हें जो है आप ढेरी सी शेप दे दें, खिंडे खिंडे ना रखें इस तरह से। और आप चाहें तो इन पर अलग से एक एक सुपारी भी रख सकते हैं, या फिर आप इसी तरह से जो है इनका पूजन कर सकते हैं। और देखिए, लक्ष्मी माता बहुत चंचल होती हैं, रुकती नहीं हैं। तो लक्ष्मी माता की जब आप पूजा करते हैं तो साथ में भगवान विष्णु की पूजा भी ज़रूर से करें। तो क्या है ना, लक्ष्मी माता आपके घर में स्थायी रूप से निवास करती हैं, वहीं रहती हैं। तो देखिए, वैसे तो हमारे कलश में भी भगवान विष्णु का वास होता है, लेकिन उसके अलावा भी मैं सुपारी से लक्ष्मी माता के सीधे हाथ की तरफ विष्णु भगवान को इस तरह से स्थापना कर रही हूँ। और जो है उल्टे हाथ की तरफ गणपति भगवान होते हैं। तो देखिए, ये भी बहुत डाउट रहता है लोगों को कि गणपति भगवान किस तरफ होने चाहिए। देखिए, गणपति भगवान माता रानी के उल्टे हाथ की तरफ होने चाहिए। उसके बाद देखिए, मैंने गंगा जल का छींटा दे दिया था, सभी को शुद्धिकरण कर लिया था। उसके बाद थोड़ी सी चावल की ढेरी लगा के हम अपना दिया प्रज्वलित कर लेंगे। तो देखिए, ये मैंने देसी घी की जोत जलाई है, आप चाहें तो तिल के तेल की भी जला सकते हैं। तो सर्वप्रथम हमने दिया जला लिया है। उसके बाद हम सभी को तिलक कर लेंगे।
लक्ष्मी गणेश, सरस्वती माता, दिया, कलश, कुबेर भगवान। और देखिए आप सरस्वती माता की पूजा ज़रूर से करें, क्योंकि लक्ष्मी माता तो आती हैं, लेकिन लक्ष्मी माता को संजो के रखने के लिए, उन्हें संभाल के रखने के लिए हमें बुद्धि चाहिए, जो हमें हमारी सरस्वती माता से मिलती है। क्योंकि ऐसा कहते हैं कि एक रास्ते से अगर लक्ष्मी माता आती हैं तो दूसरा रास्ता निकाल लेती हैं जाने के लिए, लेकिन अगर आपके पास ज्ञान होगा, बुद्धि होगी, तो आप अपनी माता को अच्छे से अपने पास रख सकेंगे। इसीलिए आपको अच्छे से लक्ष्मी माता के साथ साथ सरस्वती माता का भी पूजन ज़रूर से करना है। उसके बाद आपने जो यहाँ पे नवग्रह बनाए हैं, षोडश मातृका बनाई है, इन पे भी आप सभी भगवान, दई देवताओं सभी का जो है नाम लेते हुए इन पे भी रोली चढ़ा दें। उसके बाद हम सर्वप्रथम गणपति भगवान को इत्र लगा के कलावा अर्पित कर देंगे। तो आप इत्र ज़रूर से लगाएं गणपति भगवान को, माता रानी को। आप जो कलावा चढ़ाएंगे उसी में आप हल्का हल्का सा इत्र लगा के सभी को इस तरह से इत्र अर्पण कर दें कलावे के ऊपर ही। उसके बाद हम भगवान गणपति का सर्वप्रथम पूजन करेंगे। तो मैंने यहाँ दूर्वा चढ़ा दी है। लाल रंग का फूल अगर आपको मिल जाए, गुलाब का, गुड़हल का, तो आप ज़रूर से चढ़ाएं। सरस्वती माता को आप सफ़ेद रंग के फूल चढ़ाएं, उनका भी विधिवत आप अच्छे से पूजन करें। भगवान विष्णु को यहाँ मैं पीले रंग के फूल अर्पण कर रही हूँ। और देखिए लक्ष्मी माता को हो सके तो आप लाल गुलाब, गुड़हल और कमल का फूल मिल जाए तो ज़रूर से कमल का फूल अर्पण करें। लक्ष्मी माता को प्रसन्न करने के लिए कमल का फूल ज़रूर से चढ़ाएं अगर आपको मिल जाता है तो। उसके बाद देखिए आप सभी देवी देवताओं को, कलश को, गणपति भगवान को, अपने नवग्रह को, षोडश मातृका को, सभी को इस तरह से फूल चढ़ा दें, कुबेर भगवान को चढ़ा दें। मेरे यहाँ पे लक्ष्मी गणेश की मूर्ति छोटी है, इसीलिए मैं माला नहीं पहना रही हूँ, इसीलिए मैं कलश पे माला पहना रही हूँ। उसमें भी सभी देवी देवता होते हैं। अगर आपकी मूर्तियाँ बड़ी हों तो आप माला पहना सकते हैं। और जैसे आपको फूल मिल जाए, जैसा आप उपलब्ध करा सके उस हिसाब से आप फूल अर्पण कर दें। उसके बाद देखिए जो भी आप धनतेरस पे खरीद के लाए हों, सोने की चीज़, चांदी की चीज़ या फिर बर्तन वगैरह, उन्हें भी आप आज के दिन पूजा में ज़रूर से रख लें। उनका भी हम आज के दिन अच्छे से विधिवत पूजन करते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे अपने सोने की अंगूठी, चांदी का छल्ला और इस तरह से ये बर्तन रख लिए हैं। अच्छे से पहले आप इन्हें तिलक करेंगे, थोड़े से चावल चढ़ा दीजिएगा, धूप दीप दिखा के इनका भी पहले अच्छे से हमें पूजन करना होता है, क्योंकि कहीं ना कहीं सोना चांदी ये सब भी माता लक्ष्मी के ही रूप होते हैं। उसके बाद देखिए हम अनाज चढ़ाएंगे, तो ये हमारी घर की बरकत के लिए होते हैं। हो सके जो आपके किचन में उपलब्ध हो आप उस तरह से अनाज ज़रूर चढ़ाएं, सात चढ़ाएं, पाँच चढ़ाएं, जितने आपसे बन पड़े आप इस तरह से चढ़ा सकते हैं। ये सभी चीज़ आपकी किचन में आसानी से मिल जाती है। और आज के दिन आपको साबुत धनिया, खड़ा धनिया तो ज़रूर से चढ़ाना है। और हो सके तो आप धनिया तो ज़रूर नया खरीद के लाएं, आप धनतेरस वाले दिन खरीदेंगे ही। बाकी चीज़ आप अपनी किचन में से निकाल के पहले की रखी हुई ले सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको नई खरीद के ला के ही चढ़ानी है। इससे आपके घर में जो है धन अन्न में बरकत रहती है। तो आप हो सके उतनी जो है भगवान को इस तरह से चीज़ें अर्पण कर दें। उसके बाद देखिए दिवाली वाले दिन बड़ा दिया जलाया जाता है पूरी रात के लिए, अखंड दीपक भी कहते हैं। तो देखिए उसको रखने से पहले मैंने यहाँ पे प्लेट में अष्टदल कमल बना लिया है रोली से, थोड़े से अक्षत रख दिए हैं और उसके बाद हम अपना दिया प्रज्वलित करेंगे। तो देखिए ये बड़ा दिया जो है पूरी रात जलता है। आप चाहें तो सरसों के तेल का जला सकते हैं, चाहे तो तिल के तेल का जला सकते हैं, चाहे तो देसी घी का जला सकते हैं। और इसकी जो बाती का मुख होता है, कुछ लोग अपनी तरफ रखते हैं, कुछ लोग भगवान की तरफ रखते हैं, तो आप इस तरह से इसे जला सकते हैं।
और ये हमारा जो है ना पूरी रात जलेगा। तो माता लक्ष्मी का नाम लेते हुए, उनका जयकारा लगाते हुए आप अपना दिया जोड़ें और दिया जोड़ने के बाद इस तरह से चुचकार लें। और हो सके तो आप अपने घर के सबसे बड़े सदस्य, यानी कि जो सबसे बड़े सदस्य हों आपके घर के, उनसे इस दिए को जो है प्रज्वलित करवाएं। उसके बाद आप अपने दिए का अच्छे से पूजन कर लें। आप रोली से, चंदन से इस तरह से अपने दिए को पूज लें। और देखिए थोड़े से चावल या खील ज़रूर डाल दें, खाली दिया ना जलाएं और फूल चढ़ा दें। आप इस तरीके से अच्छे से पूजन कर लें। उसके बाद देखिए हम भोग लगाएंगे। तो देखिए दिवाली वाले दिन तो खील पताशों का भोग सबसे ज़रूरी होता है। चाहे आप थोड़ी सी लाएं पर ज़रूर से खील पताशे चढ़ाएं। तो यहाँ पे मैंने खील का भोग लगा दिया है, पताशों का भोग लगा दिया है। सभी को इस तरह से दिखा के आप अपनी चौकी पे रख दें। उसके बाद देखिए आप कोई मिठाई का भोग भी लगा सकते हैं, लेकिन खीर अगर आप बना सकें तो सबसे अच्छी रहती है, सबसे उत्तम रहती है। माता रानी को अति प्रिय है खीर, तो केसर वगैरह डाल के आप खीर ज़रूर से चढ़ाएं माता रानी को। उसके बाद देखिए हम बीड़े का भोग लगाएंगे। आप एक पान के पत्ते पर पताशा, इलायची, लौंग, सुपारी इस तरह से रख लें। उसके बाद आप सभी भगवानों को दिखा दें। चाहे तो आप सभी को अलग से भी चढ़ा सकते हैं अपने षोडश मातृका को, नवग्रह को, लेकिन मैं यहाँ पे एक ही चढ़ाती हूँ। तो सभी को मैं इस तरह से दिखा के लक्ष्मी माता के आगे रख देती हूँ। और देखिए इस तरह के लड्डू भी चढ़ाए जाते हैं। गणपति भगवान को स्पेशली लड्डू पसंद होते हैं। उसके बाद जो भी आपको फल वगैरह मिले आप इस तरह से फल चढ़ा दें। और देखिए मैं जनेऊ पहले चढ़ाना भूल गई थी, तो मैं गणपति भगवान को जनेऊ चढ़ा रही हूँ और हमारे जो है विष्णु भगवान को जनेऊ चढ़ा देंगे हम। उसके बाद हम सभी को इस तरह से धूप दिखा देंगे। उसके बाद देखिए कुछ चीज़ें माता रानी को आप ज़रूर चढ़ाएं दिवाली पे। कमल गट्टे हुए और ये देखिए गोमती चक्र हुए, सुपारी हुई, हल्दी की गांठ है, सिक्का है और कोड़ियाँ हैं। और इसकी फिर बाद में पोटली भी बनाई जाती है, उसका भी वीडियो मैं आपको दे दूंगी, आप ज़रूर देखिएगा। इससे घर में बहुत धनन की बरकत होती है। ये देखिए पहले आपको लक्ष्मी माता के निमित्त रखना है, चौकी पर ही रखे रहने देना है, इसका पूजन करना है, बाद में इसे हमें जो है उठा के संभाल के रखना होता है। तो देखिए अच्छे से आप इस पर जो है तिलक लगा के, चावल चढ़ा के अच्छे से पहले इसका पूजन कर लें, उसके बाद हम इसे संभाल के रखेंगे। और इसको आपको कैसे बनाना होता है, कैसे संभाल के रखना होता है, उसकी वीडियो आपको मिल जाएगी चैनल पे, ज़रूर देखिएगा। और देखिए दिवाली दीपों का त्यौहार है, तो आप इस दिन दिए बहुत सारे जलाएं अच्छे से। पहले पानी में भिगो लीजिएगा इनको, उसके बाद इन्हें जलाया जाता है। और देखिए मेरे ससुराल में तो दिवाली पूजन से पहले ही इन्हें जलाया जाता है। मेरी सासू माँ कहती हैं कि पूरी अच्छे से रोशनी कर दो ताकि लक्ष्मी माता अच्छे से आए, जो मुझे अच्छी भी बात लगती है। मेरे मायके में बाद में जलाए जाते हैं। तो आप इस तरह से चाहे तो पूजन से पहले, चाहे तो पूजन के बाद दिए ज़रूर जलाएँ। उसके बाद देखिए हम एक फूल में गुलाल लगाकर माता रानी को अर्पण ज़रूर से करेंगे। आप एक ज़रूर से फूल उन्हें अर्पण करें। उसके बाद हम एक लोटा जल ले लेंगे। साथ ही में देखिए खील का आप ज़रूर से जो है भोग भी लगाएं और इस दिन ना खील बरसाई जाती है भगवान पे। तो देखिए इस तरीके से थोड़ी थोड़ी खील आप ज़रूर से माता रानी पे, सभी भगवानों पे इस तरह से जो है बरसा दें, उनके ऊपर जो है अच्छे से बारिश कर दें। और हो सके आप उतनी अच्छे से करें। मैं यहाँ पे डेमो वीडियो बना रही हूँ इसीलिए थोड़ी थोड़ी सी ही डाल रही हूँ, पर आप अच्छे से माता रानी के ऊपर बारिश करें इस दिन खीलों से। और उसके बाद आप चाहें तो खील लेकर या फिर चावल लेकर यहीं पर बैठकर कथा सुनेंगे।
देखिए, कुछ लोग सुबह ही कथा सुन लेते हैं, कुछ लोग पूजन के समय पर सुनते हैं, तो आपको जैसा ठीक लगे आप उस हिसाब से कथा सुन लें। उसके बाद कथा सुनने के बाद ये खील आप माता रानी के ऊपर चढ़ा दें और उनसे प्रार्थना करें, जो भी आपकी मनोकामना हो वो मांगते हुए आप इस तरह से अपने दाने माता रानी के आगे अर्पण कर दें और हाथ जोड़ लें और जो भी मनोकामना हो माता रानी को वो कह दें। देखिए, यह माता रानी आपकी सभी मनोकामनाएं जल्दी से पूरी करेंगी। उसके बाद कुछ दक्षिणा आप ज़रूर से पूजा में चढ़ा दें ताकि कोई त्रुटि रह गई हो, कमी रह गई हो तो वो पूर्ण हो जाए। उसके बाद हम सभी घर के परिवारजनों के साथ आरती कर लेंगे। तो आप अच्छे से आरती की थाली सजा लें फूल वगैरह के साथ। उसके बाद आप कपूर आरती करें, क्योंकि कपूर आरती माता लक्ष्मी को अति प्रिय होती है। आप चाहे तो दीपक से भी कर सकते हैं। तो देखिए, यहाँ पे इस तरह से हम आरती कर लेंगे। पहले गणपति भगवान की करेंगे, फिर माता लक्ष्मी की करेंगे। कम से कम आप दिवाली वाले दिन पांच आरती तो ज़रूर से कर लें। उसके बाद हम जल वारते हुए अपनी आरती संपूर्ण कर लेंगे और यहीं पर धोख खा लेंगे, सभी बड़े के पैर छू लेंगे। और देखिए, ये दिया पूरी रात जलेगा। उसके बाद आपको इन सब चीज़ों का क्या करना है, अनाज का क्या करना है, ये जो कमल गट्टे वगैरह चढ़ाए हैं, सामान चढ़ाया है, उनका क्या करना है, उसकी वीडियो आपको चैनल पे मिल जाएगी। चौकी कैसे उठानी है उसे आप ज़रूर देखिएगा। और भी आपको लक्ष्मी पूजन और दिवाली से रिलेटेड सभी वीडियोज़ मेरे चैनल पे मिल जाएंगी, ज़रूर देखिएगा।
और अगर चैनल पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी ज़रूर लिख दें। जय माँ लक्ष्मी।